अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक हो। और मैंने सोचा कि क्विक सी ना ईद के बारे में आपको अपडेट दे देते हैं। आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। और हो सकता है कि आपका जो है वो ईद का और कुर्बानी का सिलसिला जो है बहुत ही जो है अच्छे तरीके से जा रहा होगा। और शाम को हम लोग निकले थे बाहर, अम्मी थी साथ में, जो है मेरी ननद थी और बच्चे थे, और बारिश जो है एकदम से शुरू हो गई थी। लेकिन कहते हैं कि मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है कि अगर बारिश हो ना और उसमें बंदा ड्राइव पे जाए, और स्पेशली ये रोड जो है ये तो बहुत ही ज़बरदस्त है because जेफ के पास ही है, तो जितनी लैंडिंग्स होती हैं ना वो यहाँ से होती हैं। तो जब हम इस रास्ते से जाते हैं तो ऊपर आपको बस प्लेन ही प्लेन नज़र आते हैं। हालांकि देखिए बारिश हो रही थी, इसके बावजूद जो है वो कंटिन्यू जो है ना एक एक लाइन के बाद जो है वो लैंडिंग हो रही होती है। तो ये चीज़ ना बहुत अच्छी लगती है। और ईद का दिन हो तो फिर तो इन प्लेन्स को देख के और भी याद आती है अपने मुल्क की। और परदेस में जो है ना लोग सोचते हैं कि बहुत ही जी मज़े में हैं लोग, लेकिन परदेस की ज़िंदगी की बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी हैं, लेकिन बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है यहाँ पे। और आपको जो है वो it's not easy कि अब जैसे माशाल्लाह से हम लोग फैमिली ऑफ सेवन हैं, तो अगर हम लोग प्लान करते हैं कि अच्छा हम लोग ईद पे जा रहे हैं जी, तो ऑलमोस्ट जो है ना it's cost you more than twenty thousand dollars, so it's a lot of money, और ये मैं बिल्कुल अफोर्ड नहीं कर सकती। सो आप लोग भी दुआ कीजिएगा। आज आ, जो है वो पच्चीस ईदें गुज़र गई हैं। मैंने Pakistan में जो है लास्ट ईद की थी वो टू थाउजेंड नाइन में थी। सो it was बहुत quite long and I really miss of course my country, my family, लेकिन uh, आपकी मजबूरियाँ होती हैं। और अज़लान का पता नहीं, अज़लान सोया हुआ था तो उसका मूड बहुत ऑफ था ना, तो वो ये कह रहा था कि इकरा उसको गोद में ले, इकरा गोद में ले ना, और उसका मतलब मूड आज वाकई उधर जाके ना बहुत ऑफ था। लेकिन जब फिर हम लोग वापस आने लगे तो फिर बस उसका मूड बहुत अच्छा हो गया था। लेकिन मैंने उसको बोला कि अब तो बहुत देर हो गई है, अब हमें वापस जाना है। और बच्चे बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे थे और गर्मी भी आज बहुत ज़्यादा थी। और मीन्स के अच्छा वैसे मैं और और कुछ ज़्यादा ही कहती हूँ ना, अब मैं कोशिश करूँगी कि आप लोगों से ये वर्ड जो है ना ज़्यादा इसका इस्तेमाल ना करूँ। तो गर्मी बहुत ज़्यादा थी और मैंने तो खाना बनाया था और मुझे आज बिल्कुल जो है ना वो Pakistan वाली गर्मी वाली याद आ गई थी। मैं जब खाना बना रही थी इतना पसीना आ रहा था, इतना पसीना आ रहा था, बहुत ज़्यादा। तो बस जल्दी में मैं आपको मैं बताऊं कि मैं I think दो मिनट भी नहीं लगे हुए होंगे। जस्ट मैंने जो है ना ये गुल अहमद का कुर्ता मेरे पास पड़ा हुआ था और ये दूसरे सूट का दुपट्टा और दूसरे सूट की शलवार पहन के और बस थोड़ा सा जो है ना Makeup करके हम लोग निकल गए। और ये मेरा खाना था जी, चिकन कढ़ाई थी, बीफ भुना था और इसके साथ साथ वाइट पुलाव था और साथ में सैलड था।
और गोश्त मैंने रात को जो है ना सारे मसाले मिक्स करके ना गोश्त के अंदर ना रख दिया था। तो इस तरह बहुत मज़े का ना जूसी गोश्त बना था। अंदर मैंने ऑयल भी डाल दिया था, अदरक, लहसुन, टमाटर, हरी मिर्चें, हल्दी, मिर्च, अच्छा सूखा धनिया और ज़ीरा, ब्लैक पेपर, सॉल्ट और जो है वो गरम मसाला ऐड करके मैंने सारी रात जो है फ्रिज में रखा था। और सुबह बस फिर मेरा ये था कि डीफ्रॉस्ट करके क्लीन करके चिकन भी रखा हुआ था। सबसे पहले मैंने प्याज ब्राउन किए, उसके अंदर गरम मसाला डाला साबित, उसको थोड़ा सा फ्राई करके फिर गोश्त को उसको अच्छे तरीके से जो है ना इसको मैंने फ्राई कर लिया। क्योंकि यहाँ पे जो ब्रायलर चिकन होता है ना, मतलब जो फार्म का चिकन होता है, वो इतना ना <laughs> देसी चिकन तो नहीं होता, तो उसमें थोड़ी सी स्मेल होती है। तो उसको दूर करने का तरीका यही होता है कि आप ना प्याज ब्राउन करें, उसमें गरम मसाला डालें, ठीक है, और फिर जो है चिकन को देखें। अब इसमें मैंने और कोई चीज़ नहीं डाली और चिकन का कितना अच्छा कलर, बल्कि आज तो मेरी सास अम्मी जो है उन्होंने इतनी तारीफ़ की थी कि ये चिकन तुम कहाँ से लेके आई हो। तो फिर मैंने उनको रेसिपी बताई थी। ये सीक्रेट रेसिपी है चिकन कढ़ाई की जो कि मैं आपको दे रही हूँ। और शान चिकन कढ़ाई मसाला लेना है आपने, ठीक है, ये इसमें डाल देना है, ठीक है। और फिर हमने जो है वो अदरक लहसुन जो है वो जिस जब हमने फ्राई किया ना था, था ना उस टाइम भी मैंने ऐड किया था। और अब हमने इसमें जब मसाला डाल दिया, इसको हमने थोड़ा सा भूनना है और हमने उसको भूनते रहना है, ठीक है। मैंने बस कढ़ाई मसाला और वो शुरू में जो है ना साबित गरम मसाला डाला था और कोई इसके अंदर नहीं ऐड किया क्योंकि नमक नमक ऑलरेडी होता है। और अब मैंने ये तकरीबन दो टमाटर है, आप चाहें, मेरे पास आज टमाटर कम थे तो इस वजह से मैंने दो डाले हैं। अगर आप चाहें तो आप चार भी फिर डाल सकती हैं, अगर आपके पास कम है तो एक भी डाल दें, कोई ऐसा ये नहीं होता कि आपने जो है ना वो इसमें बहुत ज़्यादा टमाटर डालने हैं। अब हमने इसको दम दे देना है। और अब मैंने ली थी थोड़ी सी ब्रेक क्योंकि मैं वेट कर रही थी Tere bin की और <laughs> बहुत एक्साइटेड थी मैं सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में, तो मैं सुकून के साथ अभी बैठी हुई थी, लेकिन पता नहीं उन्होंने थोड़ा लेट ही अपलोड किया था। मेरी चिकन कढ़ाई यहाँ पे रेडी हो गई थी और अब इसके ऊपर मैंने थोड़ी सी अदरक रफली जो है ना चॉप करके यहाँ पे डाल दी थी। और यहाँ पे मेरा जो है वो गोश्त ऑलमोस्ट रेडी हो गया था। गोश्त बहुत ही मज़े का बना था, सबने बहुत तारीफ़ की थी क्योंकि समटाइम्स इस तरह होता है कि गोश्त के अंदर ना एक वो अजीब सी स्मेल होती है, तो वो जो मैंने रात को मैरिनेट करके रखा था ना, सबसे बेस्ट तरीका यही है गोश्त भुना बनाने का कि आप जो है ना मिक्स करके चीज़ों को रात को रख दें। एक तो आपका काम भी जल्दी हो गया और ऊपर से आपको बहुत मज़े की जो है रेसिपी है ये। और यहाँ पे मैंने जो है वाइट पुलाव बना रही हूँ। अच्छा, मेरा तरीका ये होता है पुलाव बनाने का, थोड़े से प्याज फ्राई करें, उसके अंदर अदरक लहसुन डालें, उसके अंदर गरम मसाला साबित थोड़ा सा ऐड कर दें, नमक ऐड कर दें, देसी घी में आपने बनाना है। और बस जी ये पुलाव इतने मज़े का होता है क्योंकि ऑलरेडी देखें मसाले वाले सालन होते हैं, सो उसके साथ फिर अगर बिरयानी या स्पाइसी पुलाव बनाए तो फिर वो टेस्ट नहीं पता चलता उसका ना। और सैलड तो मस्त था और सैलड <laughs> मैंने बनाया था। सो मुझे उम्मीद है कि आपको ये क्विक क्विक ईद का व्लॉग पसंद आया होगा। ईद मुबारक, अपना ख्याल रखिएगा और मेरा ये ईद का व्लॉग ज़रूर शेयर कीजिएगा। सब्सक्राइब एंड लाइक। Allah हाफ़िज़।